Dussehra हिंदुओं का एक प्रमुख त्यौहार है। अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को इसका आयोजन होता है। भगवान ram ने इस दिन रावण का वध किया था तथा दुर्गा देवी ने navratri एवं दस दिन के युद्ध के उपरांत महिषासुर पर विजय प्राप्त की थी। इसे असत्य पर सत्य की विजय के रूप में भी मनाया जाता है, इसलिए दशमी तिथि को हम vijaydashami के नाम से जानते हैं। इस दिन भगवान ram ने राक्षस रावण का वध कर माता सीता को उसकी कैद से छुड़वाया था। ram रावण युद्ध नवरात्रों में हुआ था। रावण की मृत्यु अष्टमी नवमी के संधिकाल में हुई थी और उसका दाह संस्कार दशमी तिथि को हुआ था, जिसका उत्सव दशमी तिथि को मनाया जाता है। इसलिए इस त्यौहार को vijaydashami के नाम से भी माना जाता है। संपूर्ण भारत में यह त्यौहार अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को बड़े ही उत्साह और धार्मिक निष्ठा के साथ मनाया जाता है। भारत के सभी स्थानों में इसे अलग अलग रूप में मनाया जाता है। कहीं यह दुर्गा विजय का प्रतीक स्वरूप मनाया जाता है तो कहीं नवरात्रों के रूप में। बंगाल में Durga Puja का विशेष आयोजन किया जाता है। यह त्यौहार हर्ष और उल्लास का प्रतीक है। इस दिन मनुष्य को अपने अंदर व्याप्त पाप, लोभ, मद, क्रोध, आलस्य, चोरी, अहंकार, काम, हिंसा, मोह आदि भावनाओं को समाप्त करने की प्रेरणा मिलती है। यह दिन हमें प्रेरणा देता है कि हमें अहंकार नहीं करना चाहिए, क्योंकि अहंकार के मद में डूबा हुआ एक दिन अवश्य मुंह की खाता है। रावण बहुत बड़ा विद्वान था और वीर व्यक्ति था, परंतु उसका अहंकार ही उसके विनाश का कारण बना। यह त्यौहार जीवन को हर्ष और उल्लास से भर देता है, साथ ही यह जीवन में कभी अहंकार न करने की भी प्रेरणा देता है। यह शक्ति पूजा का पर्व है, शस्त्र पूजन की तिथि है, हर्ष और उल्लास तथा विजय का पर्व है। इस अवसर पर विभिन्न स्थानों पर बड़े बड़े मेलों का आयोजन भी किया जाता है। जगह जगह ram katha को नाटक के रूप में दिखाया जाता है। माता या दुर्गा के भक्त नौ दिनों तक navratri का व्रत रखते हैं। माँ दुर्गा की नौ दिनों तक पूजा करने के पश्चात दशमी के दिन यह त्यौहार मनाया जाता है। दसवें दिन रावण, मेघनाथ और कुंभकर्ण के पुतले का दहन किया जाता है। इस अवसर पर विद्यालयों में बच्चों के लिए दस दिन का अवकाश भी घोषित किया जाता है। यह त्यौहार बुराई पर अच्छे की जीत का प्रतीक माना जाता है। वैदिक हिंदी रीति के अनुसार इस दिन श्री राम जी के साथ लक्ष्मण जी, भरत जी और शत्रुघ्न जी का पूजन करना चाहिए। इस दिन सुबह घर के आंगन में गोबर से चार गोल पिंड बनाएं। इन्हें श्री राम सहित उनके अनुजों की छवि माने। गोबर से बने हुए चार बर्तनों में भीगा हुआ धान और चांदी रखकर उन्हें वस्त्र से ढक दें। फिर इनकी गंध, पुष्प और द्रव्य आदि से पूजा करनी चाहिए। पूजा के पश्चात ब्राह्मणों को भोजन करवाएं, स्वयं भोजन करें। ऐसा करने से मनुष्य वर्ष भर सुखी रहता है। इस दिन लोग नया कार्य आरंभ करते हैं, शस्त्र पूजा की जाती है। प्राचीन काल में राजा लोग इस दिन विजय की प्रार्थना कर रथ यात्रा के लिए प्रस्थान करते थे। इस दिन जगह जगह मेले लगते हैं। माँ दुर्गा की विशेष आराधनाएं देखने को मिलती हैं। रामलीला का आयोजन होता है। रावण का विशाल पुतला बनाकर उसे जलाया जाता है। रावण को मारने के पूर्व ram ने दुर्गा की आराधना की थी। माँ दुर्गा ने उनकी पूजा से प्रसन्न होकर उन्हें विजय का वरदान दिया था। भक्तगण दशहरे में माँ दुर्गा का पूजन करते हैं। कुछ लोग व्रत एवं उपवास रखते हैं। दुर्गा की मूर्ति, कलश, ज्वारे की स्थापना जो की थी उसका विसर्जन किया जाता है। दशहरे का पर्व दस प्रकार के पापों, काम, क्रोध, लोभ, मोक्ष, मद, मत्सर, अहंकार, आलस्य, हिंसा और चोरी के परित्याग की सत्प्रेरणा प्रदान करता है। vijaydashami की एक कथा इस तरह भी है। प्राचीन काल में जब महिषासुर नामक राक्षस तपस्या कर रहा था तो उसकी तपस्या से खुश होकर देवताओं ने उसे अजेय होने का वरदान दिया था। वरदान प्राप्त करने के बाद महिषासुर और, और ज़्यादा हिंसक हो गया था और उसने अपना आतंक इतना ज़्यादा फैला रखा था कि सारे देवतागण उसके भय के कारण देवी दुर्गा की आराधना करने लगे। ऐसा माना जाता है कि देवी दुर्गा के निर्माण होने में देवताओं का सहयोग था। महिषासुर के आतंक से बचने के लिए देवताओं ने अपने अस्त्र शस्त्र देवी दुर्गा को दिए, तब जाकर देवी दुर्गा और शक्तिशाली हो गई। इसके बाद महिषासुर का समाप्त करने के लिए देवी दुर्गा ने महिषासुर के साथ पूरे नौ दिन तक युद्ध किया और महिषासुर का वध करने के बाद देवी दुर्गा महिषासुर मर्दिनी कहलाई। तभी से navratri का त्यौहार मनाया जाता है। vijaydashami की दूसरी कथा इस तरह है। इस दिन पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान ram को जब अयोध्या छोड़कर चौदह वर्ष के लिए वनवास जाना पड़ा था और उसी वनवास काल के दौरान रावण ने सीता का हरण कर लिया था, तब भगवान ram सीता माता को वापस लाने के लिए नौ देवियों की पूजा करने लगे और पूजा से प्रसन्न होकर देवी दुर्गा ने श्री ram भगवान को वरदान दिया था और कई शक्तियां प्रदान की थीं। वरदान प्राप्त करने के बाद दसवें दिन भगवान श्री ram और रावण का युद्ध हुआ था और इसी युद्ध में रावण का वध हुआ था और तभी से vijaydashami का त्यौहार मनाया जाता है। आइए vijaydashami पर अच्छाई पर बुराई की विजय को मनाएं, रावण के पुतले को नहीं, रावण की बुराई को मिटाएं।